हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Sarkari Pariksha के यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है सूरज और आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं ईएसआईसी के द्वारा जो न्यू नोटिफिकेशन आया है SSO post, manager grade two post and जो सुपरिटेंडेंट इन ईएसआईसी कॉरपोरेशन में, उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं कि इस एग्ज़ाम का सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, exam pattern क्या है, ताकि आपको एक आइडिया मिल पाए कि हमें किस तरह से प्रिपेयर करना है। एंड then हम लोग डिस्कस करेंगे reasoning जो एबिलिटी सेक्शन है उसके किन किन टॉपिक से क्वेश्चंस आते हैं, कितने क्वेश्चंस आते हैं, ताकि आपको आइडिया मिल पाए कि reasoning के सेक्शन को अगर हमें प्रिपेयर करना है तो कैसे करना है, किन टॉपिक्स पे ज़्यादा फोकस करना है, वो सभी कुछ आपको इस वीडियो में आइडिया मिल जाएगा। जैसे कि मैं बात करूं कि ईएसआईसी ने जो नोटिफिकेशन रिलीज़ किया है एसएसओ पोस्ट के लिए, इसमें जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है वह है 93। अब बहुत सारे कैंडिडेट इस वैकेंसीज को देख के हो सकता है फॉर्म फिल नहीं करने का सोच रहे हों, बट मेरा सजेशन है कि आप इस फॉर्म को फिल करें। जो भी लोग कंटिन्यू प्रिपेयर कर रहे हैं एंड जो बैंकिंग इंश्योरेंस से सिमिलर टाइप के एग्जाम्स जो भी देते हैं, उनके लिए यह काफ़ी अच्छा फॉर्म है, उन्हें यह एग्ज़ाम देना चाहिए। अब जैसे कि मैं अगर ईएसआईसी सिलेक्शन प्रोसेस की बात करूं तो ईएसआईसी जो सिलेक्शन इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करवा रहा है, इसमें तीन फेज उसने मेंशन किया है। जो फर्स्ट फेज है प्रीलिम्स एग्जाम, सेकंड फेज है मेंस एग्जाम, थर्ड फेज है computer skill and descriptive test. तो आज हम लोग इस वीडियो में जो प्रीलिम्स एग्जाम है फेज वन, उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि क्या exam pattern है, एलआर से क्या क्वेश्चंस आने वाले हैं, किन किन टॉपिक से पूछे जाते हैं इस एग्जाम में क्वेश्चंस, वो हम लोग डिस्कस करेंगे। तो अगर मैं प्रीलिम्स एग्जाम की exam pattern की बात करूं तो इस एग्जाम में तीन सेक्शन होते हैं, English, second reasoning ability, third quantitative aptitude. English section में आपको 30 क्वेश्चन मिलेंगे, reasoning एबिलिटी में 35, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में 35। It means कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है वो है 100। जो टोटल मार्क्स है इंग्लिश सेक्शन का वो है 30 मार्क्स, reasoning का 35 marks, quantitative aptitude 35 and total marks जो हमारा हो जाता है 100 मार्क्स। टोटल टाइम जो इस एग्जाम में आपको मिलने वाला है वह है 60 मिनट्स। 60 मिनट्स आपके 20-20 मिनट्स के इंटरवल में डिवाइडेड होता है। It means कि एक सेक्शन में आपको सिर्फ 20 मिनट ही मिलने वाला है। इंग्लिश सेक्शन जब आप दे रहे होगे तो आपको टोटल 20 मिनट का टाइम मिलेगा इंग्लिश को अटेम्प्ट करने के लिए। It means कि आप उस 20 मिनट में reasoning एंड क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर सकते। एंड अगर इंग्लिश से आप reasoning में चले जाते हो तो उस reasoning के टाइम में फिर आप इंग्लिश और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर सकते। तो इसलिए यह काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हम लोग जो exam pattern है उसके अकॉर्डिंग प्रैक्टिस करें। एंड इसके लिए सबसे अच्छा है कि हम लोग maximum to maximum number exam से पहले मॉक टेस्ट लगाएं। हमारे Sarkari Pariksha के प्लेटफॉर्म पे ESIC SSO का मॉक टेस्ट अवेलेबल है, जहां पे आप जाके एग्ज़ाम प्रैक्टिस जो exam pattern है उसके अकॉर्डिंग मॉक टेस्ट एडेड है, उसे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, जो आपके एग्ज़ाम फाइनल प्रिपरेशन में हेल्पफुल होगा।
अब जैसे कि मैं बात करूं ESIC SSO का जो कट ऑफ था, जो प्रीवियस ईयर जो एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ था उसमें एससी का जो कट ऑफ गया था वह 62 मार्क्स गया था, एसटी कैटेगरी का 57, ओबीसी कैटेगरी का 66.25 एंड यूआर कैटेगरी का 71। तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि अगर हमें प्रीलिम्स क्वालिफाई करना है तो हमें 70 टू 75% मार्क्स लाना पड़ेगा आउट ऑफ 100, तभी हम लोग मेंस के लिए अपीयर हो पाएंगे। And prelims exam qualifying in nature होता है, इसके मार्क्स मेंस में ऐड नहीं होने वाले, आपके फाइनल मेरिट लिस्ट में या ऐड नहीं होने वाला। इसमें अदर एग्ज़ाम जो बैंकिंग इंश्योरेंस के होते हैं उनसे एक डिफरेंट डिफरेंस यह है कि इसमें आपको हर एक सेक्शन को भी क्वालिफाई करना होता है। It means हर एक सेक्शन का एक मिनिमम कट ऑफ आता है। जैसे कि जो प्रीवियस एग्जाम हुआ था उसमें एससी कैटेगरी का इंग्लिश के लिए 10.5, एसटी का 10.5, ओबीसी का 12 एंड यूआर कैटेगरी का 13.5 गया था इंग्लिश में। इसी तरह reasoning का यूआर में 15.75 एंड क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का भी 15.75 गया था। It means कि आपको ओवरऑल जो सेक्शन का जो मिनिमम कट ऑफ है वो भी क्वालिफाई करना होगा और ओवरऑल जो कट ऑफ है वह भी क्वालिफाई करना होगा, तभी आप प्रीलिम्स एग्जाम क्वालिफाई करते हो और आप मेंस एग्जाम में अपीयर होते हो। तो ये था exam selection process, exam pattern. आपको आइडिया लगा होगा कि किन किन सेक्शन से क्वेश्चंस आते हैं एंड हमें अगर प्रीलिम्स क्वालिफाई करना है तो कितना ओवरऑल सेफ मार्क्स कंसिडर करना होगा एंड हमें मिनिमम हर एक सेक्शन वाइज कट ऑफ भी स्कोर करना होगा। अब जैसे कि मैं बात करूँ जो प्रीलिम्स एग्जाम में reasoning एबिलिटी का सेक्शन है उनमें किन किन टॉपिक से क्वेश्चंस आए थे जो लास्ट एग्जाम हुए थे, उसमें जो क्वेश्चंस थे अरेंजमेंट पैटर्न से दो क्वेश्चन आए थे, कोडिंग डिकोडिंग से पांच क्वेश्चन आए थे, डायरेक्शन एंड डिस्टेंस से तीन क्वेश्चन आए थे, ब्लड रिलेशन से दो क्वेश्चन आए थे, इनइक्वालिटीज से तीन क्वेश्चन, सिटिंग अरेंजमेंट से दस एंड पजल से दस क्वेश्चन आए थे। तो इन इन टॉपिक से लास्ट एग्जाम जब हुआ था ESIC SSO का तो इन इन टॉपिक से आए थे। एंड और एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है सिलोलिज्म, जिससे कि बैंकिंग इंश्योरेंस के एग्ज़ाम में आपको इस टॉपिक से क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो इन सभी टॉपिक के साथ साथ आपको इस टॉपिक को भी प्रिपेयर करके चलना पड़ेगा एंड इसके भी क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने होंगे। जो जो हमारे reasoning एबिलिटी का सेक्शन होता है एग्ज़ाम में, इसमें हमारे जो मैक्सिमम क्वेश्चंस होते हैं वह सेट के फॉर्म में आते हैं। जैसे कि जो सिटिंग अरेंजमेंट दस क्वेश्चन है यह पाँच पाँच क्वेश्चन के सेट में होते हैं। पजल के भी क्वेश्चन पाँच पाँच क्वेश्चन के सेट में होते हैं। इनइक्वालिटीज़ के भी क्वेश्चन आपको तीन क्वेश्चन के सेट में, ब्लड रिलेशन के भी मैक्सिमम जो आपको है दो क्वेश्चन या तीन क्वेश्चन के सेट में देखने को मिलेंगे। डायरेक्शन एंड डिस्टेंस के भी तीन क्वेश्चन के सेट में होंगे। सेट का मतलब है कि स्टेटमेंट कॉमन होगा, उसके अंदर तीन अलग अलग क्वेश्चन होंगे। आप उस एक स्टेटमेंट को सॉल्व करते हो तो आप वो तीनों क्वेश्चन को उस स्टेटमेंट के हेल्प से सॉल्व कर सकते हो। तो ये हमारे reasoning में होता है क्वेश्चन का फॉर्म। तो हमें इन टॉपिक्स को नोट डाउन करना है एंड इनके से रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं हमें प्रैक्टिस करके जाना होगा, तभी हम लोग reasoning एबिलिटी के मैक्सिमम क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पाएंगे एग्जाम में। एंड reasoning इस तरह के एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं जो कि reasoning के 35 क्वेश्चंस 20 मिनट में अटेम्प्ट नहीं कर पाते हैं। तो हमें इसी के अकॉर्डिंग प्रैक्टिस करना होगा reasoning के क्वेश्चंस, ताकि हम 20 मिनट में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पाएँ। तो ये था ESIC SSO में reasoning एबिलिटी के टॉपिक्स जो पूछे जाते हैं। एंड मैंने बता दिया किन किन टॉपिक्स को आपको करना होगा। जिन जिन कोई टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, जैसे सिटिंग अरेंजमेंट, पजल, इनको तो हमें पहले करना होगा एंड इनके मैक्सिमम क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने होंगे ताकि इनके क्वेश्चंस हमसे मिस ना हो एग्जाम में। अब हम लोग क्या करते हैं, कुछ सैम्पल क्वेश्चंस देख लेते हैं जिससे कि हमें आइडिया मिले कि किस लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में। जैसे कि मैं पहले क्वेश्चन की बात करूं तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि if the number 38564927 first all the even digits are arranged in ascending order and then odd digits are arranged in ascending order, then which digit will be fourth from the right hand. हाँ, इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि जो नंबर गिवन है उसमें हमें इवन डिजिट्स को पहले असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है, देन फिर ऑड डिजिट्स को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है, जो फिर हमारा फाइनल नंबर बनेगा उसमें राइट हैंड से फोर्थ डिजिट कौन सा है। तो अगर हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो क्या होगा, जैसे नंबर हमारा है 38564927, इसमें इवन डिजिट्स है हमारा 8 6 4 2। अगर हमें इसे असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करते हैं तो यह हो जाएगा 2 4 6 8। देन हम लोग और डिजिट्स को देखते हैं तो और डिजिट्स है 3 5 7 9। अब हम लोग अगर इसे असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करते हैं तो यह होगा 3 5 7 9। अब हमें इसे क्या करना है, कंबाइन करके लिख देना है 2 4 6 8 3 5 7 9। अब हमें बताना है कि राइट हैंड से, राइट हैंड जो हमारा इधर है, इधर से फोर्थ डिजिट, फोर्थ डिजिट हमारा आ रहा है 3, तो हमारा जो 3 है ऑप्शन 2 यह करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन के लिए। तो इस तरह के क्वेश्चंस को हमें इस तरह से सॉल्व करना होता है एंड ये डेफिनेटली आपको प्रैक्टिस से आएगा। इसके लिए ESIC SSO के लिए हम लोग डेली क्विज भी दे रहे हैं जो टॉपिक वाइज होते हैं, आप उन क्विज को लगा के क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हो जो कि आपके प्रिपरेशन में हेल्प करेगा। अब जैसे कि मैं बात करूं दूसरे क्वेश्चन की, तो दूसरा क्वेश्चन है हमारा डायरेक्शन एंड डिस्टेंस टेस्ट। यहाँ पे क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि Nikhil walk 30 metre towards east. अब इस तरह के क्वेश्चंस को पहले जब हम लोग सॉल्व करते हैं तो हर एक स्टेटमेंट को अच्छे से पढ़ते हैं। क्वेश्चन रीडिंग अच्छे से बहुत ज़रूरी है एग्जाम में, ताकि कुछ भी डेटा मिस ना हो और हम लोग गलत आंसर ना मार्क कर पाए। तो हम लोग को स्टेटमेंट अच्छे से पढ़ते जाना है एंड डायग्राम रिक्वायर्ड है तो डायग्राम बनाना है एंड देन जो भी क्वेश्चन पूछ रहा है उसे मार्क करना है। तो जैसे यहाँ बोल रहा है कि निखिल जो है पहले 30 मीटर ईस्ट की डायरेक्शन में चलता है, तो जब वह 30 मीटर ईस्ट की डायरेक्शन में चला, उसके बाद क्या बोल रहा है कि टू का left turn and walk 20 metres, तब वह 30 मीटर जाने के बाद 20 मीटर लेफ्ट की ओर मुड़ता है, तो लेफ्ट इसका इधर होगा, तो डेफिनेटली वह फिर इधर 20 मीटर गया। देन क्या बोलता है कि फिर वह लेफ्ट टर्न लेता है एंड 30 मीटर जाता है। फिर वह लेफ्ट टर्न जब लेगा और 30 मीटर आता है, स्टार्टिंग में भी उसने 30 मीटर ही चला था, एंड में भी वह 30 मीटर चल रहा है, तो डेफिनेटली यह पॉइंट जो स्टार्टिंग पॉइंट है और यह पॉइंट जो दोनों एक ही लाइन में लाई करेगा। अब क्या बोल रहा है कि how far and in which direction is he from his starting point. इसका स्टार्टिंग पॉइंट ए था, एंड पॉइंट बी था। अब इनके बीच का डिस्टेंस हमें फाइंड आउट करना है और डायरेक्शन बताना है ए से। तो डायरेक्ट डिस्टेंस हम लोग देख रहे हैं कि यह 20 मीटर है और डायरेक्शन अगर हम लोग स्टार्टिंग पॉइंट ए से देखें तो यह नॉर्थ की ओर है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा 20 मीटर नॉर्थ, जो कि ऑप्शन 1 है, वह करेक्ट आंसर होगा। तो आप देख रहे हो कि इस तरह के क्वेश्चंस अगर आप अच्छे से पढ़ते हो और डायग्राम बनाते हो तो बहुत ही इजीली सॉल्व हो जाता है। एंड डेफिनेटली अगर इसमें आपको अच्छे से करना है तो आपको क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने होंगे। अब जैसे कि मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं, जो हमारा तीसरा क्वेश्चन है वह है इनइक्वालिटीज से। इसके भी क्वेश्चन आपको तीन क्वेश्चन मिलेंगे एग्जाम में। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि in this question the relationship between two elements is shown in the statement, these statements are followed by two conclusion, read the statement and given give the answer. Statement हमारा क्या है यहाँ पे यह गिवन है, इसे हमें इसके हेल्प से हमें जो कंक्लूजन दिया हुआ है इसे हमें देखना है कि कंक्लूजन सेटिस्फाई कर रहा है या नहीं, एंड जो जो कंक्लूजन सेटिस्फाई करेगा उसके अकॉर्डिंग फिर हमें ऑप्शन मार्क कर देना है। तो अब हमें अगर इस तरह के क्वेश्चंस को देखना है, पहला हमारा कंक्लूजन क्या बोल रहा है कि क्या x is less than u है, तो क्या इस गिवन स्टेटमेंट से हम लोग ये फाइंड आउट कर पा रहे हैं। अगर हम लोग ये जो भी कॉमा सेपरेटेड सभी गिवन है, अगर हम लोग इसे एक साथ कंबाइन करते हैं तो हमारा जो फाइनल स्टेटमेंट होगा वह क्या होगा, u greater than v greater than w, and अगर देखा जाए तो v जो है वह लेस देन है x और x क्या है नॉट इक्वल टू यू है। इस तरह का कुछ स्टेटमेंट बनेगा। अब हमें फाइंड आउट करना है कि क्या, और यहाँ पे जो भी क्वेश्चन आप देख रहे होगे तो x और u से ही रिलेटेड है, तो इट मीन्स कि अगर हम लोग x और u के बीच में अगर एक बनाते हैं फाइनल हमारा स्टेटमेंट, देन हम लोग इसे काफ़ी इजीली सॉल्व कर पाएंगे। तो हमारा क्या होगा, जैसे कि u greater than v less than x ये हमारा क्या होगा, अकॉर्डिंग टू कंक्लूजन हमने देखा कि एक्स और यू का ही सिर्फ यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है कंक्लूजन में। तो हमने क्या किया, जो हमारा स्टेटमेंट था उसी के हेल्प से हमने एक स्टेटमेंट बना दिया कि जिसमें यू और एक्स ही है, ताकि हम लोग बहुत ही ईजिली कंक्लूजन जो गिवन है उसका हम लोग आंसर दे पाए। अब इस स्टेटमेंट के हेल्प से हमें बताना है कि क्या एक्स यू से लेस देन है। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ दोनों डायरेक्शन अपोजिट में है, तो हम लोग एक क्लियर कंक्लूजन नहीं दे पाएंगे कि क्या एक्स यू से लेस देन है। दूसरा कंक्लूजन बोल रहा है कि क्या एक्स ग्रेटर देन है, तो ये भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे हमारा जो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है, तो इसके अकॉर्डिंग से हम लोग दोनों कंक्लूजन का एग्जैक्ट आंसर जो है हम लोग नहीं दे सकते हैं। और जब तक एग्जैक्ट आंसर ना हो तो हमें पॉसिबिलिटीज़ का केस यहाँ नहीं लेना है। बट यहाँ पे आप जैसे कि हम लोग फाइनल यू और एक्स के बीच में रिलेशन जो है नहीं बता सकते हैं, तो यहाँ पे चांसेस क्या है कि या तो यू एक्स से बड़ा होगा या तो छोटा होगा। तो इट मीन्स कि जो हमारा थर्ड स्टेटमेंट है इधर और इधर का केस डेफिनेटली इसमें हो रहा है, क्योंकि हम लोग इस स्टेटमेंट के हेल्प से जो दोनों कंक्लूजन है वह नहीं बता पाएंगे कि कौन बड़ा है कौन छोटा है। तो इट मीन्स कि या तो कंक्लूजन वन सही होगा या तो कंक्लूजन टू सही होगा। तो डेफिनेटली अगर ऐसे क्वेश्चंस को थोड़ा आपको बनाना है तो प्रैक्टिस थोड़ा करना पड़ेगा, तभी आप इस तरह के क्वेश्चंस जो होते हैं आप बहुत ही ईजिली बना सकते हो एग्जाम में। So thank you for today. I hope कि आपको ESIC SSO का exam pattern, selection process and reasoning ability में किन किन टॉपिक से क्वेश्चंस आते हैं उसका आइडिया मिला होगा। इसी तरह एनालिसिस वीडियो हम लोग अपने यूट्यूब चैनल पे डालते रहते हैं। अभी रिसेंट में हमने SSC MTS का भी ऐड किया है, तो आप इस तरह से एग्ज़ाम के जो एनालिसिस वीडियो है वो हमारे यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं, जिससे कि आपको प्रिपरेशन में थोड़ा आइडिया मिले कि आपको किस तरह से प्रिपेयर करना है, किन किन टॉपिक्स पे ज़्यादा फोकस करना है। सो, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड कोई भी अगर आपका सुझाव हो तो कमेंट के थ्रू बताइएगा। एंड इस तरह के वीडियोस आपको ईजिली नोटिफिकेशन के थ्रू मिल जाए तो आप जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन आ जाए। Thank you.